नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, जिस कार्यक्रम का नाम है आपके अनुरोध पर। दोस्तों, आपके अनुरोध पर आज मैं आपको बताऊंगा इलायची। जी हाँ दोस्तों, भारत में हर कोई जानता है कि इलायची क्या होती है। भारत तो क्या पूरी दुनिया में सभी जानते हैं कि इलायची का क्या महत्व है। आज मैं आपको बताऊंगा कि इससे कौन-कौन सी बीमारी है जो इससे जो है समाप्त हो जाएगी, किस तरह से क्या खाना है, इस बारे में मैं आपको संपूर्ण जानकारी दूंगा। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आपसे अनुरोध है कि आप इसे लाइक करें, रेड कलर का बटन है इसे दबा के सब्सक्राइब करें, बाजू में एक बेल है इसे भी दबाएं ताकि मैं जो भी वीडियो वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहले ही सब्सक्राइब कर चुके हैं तो मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि आप मेरे चैनल को ध्यान से सुन रहे हैं। दोस्तों, जिन लोगों को जो है कील मुहासे की समस्या होती है, जैसे पिंपल्स आ जाए या मुहासा हो जाए, तो उनको रोज़ाना रात को इलायची का सेवन करना चाहिए। सोने से पहले जो है आपको करना यह है कि गर्म पानी के साथ इलायची खाएं, इससे जो है आपकी त्वचा से संबंधित जो बीमारी है वो समाप्त हो जाएगी। तो आपको करना बस इतना है कि जब आप सोने वाले हो उससे पहले आप एक इलायची, दो इलायची, दो इलायची तक के आप गर्म पानी के साथ लें, निश्चित आपको फ़ायदा होगा। आपके जो है चेहरे से संबंधित जो कील मुहासे हैं उसमें ज़रूर आपको राहत मिलेगी। करके देखिए आप, ज़रूर आपको फ़ायदा होगा। कुछ लोग को हमेशा पेट से संबंधित प्रॉब्लम रहती है, पेट ठीक ना रहने के कारण बाल झड़ने लगते हैं। इन दोनों समस्याओं से बचने के लिए सुबह खाली पेट एक इलायची या दो इलायची गुनगुने पानी के साथ खाएं। कुछ ही दिनों तक लगातार खाएं, फ़र्क अपने आप दिखेगा दोस्तों। बहुत ही बढ़िया जो है नुस्खा है ये, आप ज़रूर इसका इस्तेमाल करें। कुछ लोगों को ढेर सारा काम करने के बाद भी रात को नींद नहीं आती। सोने के लिए लोग दवाइयों का सहारा लेते हैं, जिसका शरीर पर गलत प्रभाव पड़ता है। नेचुरल तरीके से नींद लेने के लिए रोज रात को सोने से पहले इलायची को गर्म पानी के साथ खाएं, इससे नींद अच्छी आएगी, खराटे की भी समस्या दूर होगी। तो देखा दोस्तों कितनी फ़ायदेमंद है इलायची। रात को आपको एक या दो इलायची गर्म पानी के साथ लेना है।
गैस, एसिडिटी, कब्ज, पेट में ऐंठन की समस्या को इलायची से दूर किया जा सकता है। इसके साथ ही हिचकी से भी राहत मिल जाएगी। तो आप जो है अगर इलायची खाते हैं तो इन समस्याओं से आपको राहत मिलेगी। मुँह से आने वाली बदबू को इलायची खाने से दूर कर सकते हैं आप। अगर आपके मुँह से बदबू आती है तो आप इलायची खाइए, इससे मुँह में जो है खुशबू फैल जाएगी और बदबू गायब हो जाएगी। इसको खाने से गले में होने वाली खराश दूर होती है और आवाज़ में भी सुधार आता है। रोज़ाना इसका काढ़ा पीने से मानसिक तनाव को दूर जो दूर हो जाता है। इसका काढ़ा बनाने के लिए इलायची पाउडर को पानी में उबालें। अब काढ़े में थोड़ा सा शहद मिलाकर पिएँ। कुछ दिन तक लगातार पिएँ, फ़र्क ज़रूर आपको नज़र आएगा। बहुत ही आसान तरीका बताया मैंने दोस्तों। पानी में जो है इलायची पाउडर को आपको डालना है और इसे खूब जो है उबालना है, काढ़े के रूप में इसको करना है। फिर इसमें आपको शहद मिलानी है और कुछ दिन तक आपको लगातार पीना है, निश्चित फ़ायदा होगा। गर्भवती महिलाओं को अक्सर चक्कर आने की समस्या होती है। इससे राहत पाने के लिए इलायची के काढ़े में गुड़ मिलाकर सुबह और शाम पीने से चक्कर आने की समस्या दूर हो जाती है। सर्दी के मौसम में होंठ फटने की समस्या आम बात है। ऐसे में इलायची को पीसकर आप पीस लीजिए उसको और मक्खन के साथ मिलाकर दिन में दो बार में आपको जो है फ़र्क दिखने लगेगा। आपके होंठ जो है जो फटे हुए हैं वो सब ठीक हो जाएँगे। बहुत ही आसान उपाय है, आप भी कर सकते हैं। बहुत ही आसान उपाय है, इसको कीजिए। इलायची खाने से शारीरिक कमजोरी भी दूर होती है। इसको रोज़ाना आहार में शामिल करने से धीरे धीरे आपके वज़न बढ़ने लगेगा। जहाँ दोस्तों, अगर आप वज़न बढ़ाना चाहते हैं तो इलायची का सेवन करें। आप इलायची पाउडर या इसको ऐसे भी खा सकते हैं, जैसे कि अक्सर हम लोग खाते ही हैं, आ, लेकिन फिर भी अगर मैंने जैसे आपको बताया है इस हिसाब से अगर खाते हैं तो आपको निश्चित फ़ायदा होगा। दोस्तों, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम जैसे अन्य खनिज पदार्थ पाया जाता है जो खून को साफ करने में, रक्तचाप को ठीक करने में बहुत उपयोगी होता है। तो इलायची खाइए, इससे आपके जो है रक्तचाप में सुधार आएगी। हरी इलायची फेफड़े के स्तर जो है, फेफड़े में जो रक्त संचार की गति को ठीक रखता है। इसके साथ ही यह अस्थमा, जुकाम, खांसी जैसी समस्याओं से राहत पहुंचाता है। ये बलगम और कफ को बाहर निकालता है, छाती की जकड़न को कम करने में मदद करता है। तो दोस्तों, इस तरह से आप इलायची खाइए, आपको निश्चित फ़ायदा होगा। उम्मीद करता हूँ आपको मैंने ये जो जानकारी दी है उसका आप इस्तेमाल करेंगे। कुछ भी पूछना चाहते हैं आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो इसी के साथ अपने दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े को इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।